Hello students, welcome to the online classes. My name is Winkle Verma और आज अपन क्या करेंगे? अपन ई साउंड का रिवीजन करेंगे, उसे फिर से रिवाइज करेंगे। आज अपन ने अल्फाबेट्स अपन ने अल्फाबेट्स पढ़े, उसके बाद अपन वॉवल्स की तरफ बढ़े। वॉवल्स में हमने ई वॉवल्स के साउंड पढ़ लिए थे और आज अपन ई वॉवल के जो साउंड है उसे फिर से रिवाइज करेंगे, क्योंकि पिछले क्लासेस में अपन ने ई साउंड पढ़ लिया था। आज अपन उसे फिर से रिवाइज करने वाले हैं। क्या आप रेडी हो ई साउंड को रेडी करें अपन? चलो आज इसकी तैयारी करते हैं अपन और साउंड ऑफ ई को फिर से रिवाइज करते हैं और इसे वापस से पढ़ते हैं एक बार। चलो तैयार हो जाइए मेरे साथ और आप भी पढ़िए। चलो पॉपकॉर्न की बुक को निकालो और साउंड ऑफ ई वाला चैप्टर निकाल दो और अपन एक साथ मिलकर इसे रिवाइज करते हैं। अब देखो ये जो साउंड ऑफ ई है उनसे बने हुए कुछ यहाँ पर एग्जाम्पल्स दे रखे हैं, उन्हें अपन पढ़ेंगे। Hen, pen, den, peg, net, pet, pet, leg. इनमें आपको ई साउंड सुनाई दे रहा होगा। ई साउंड सुनाई दे रहा है आपको, जैसे कि लेग, पेट, डेन, हैन। इन सब में कौन सा साउंड है? हैन। इन सब में ई साउंड है, आपको ई साउंड सुनाई दे रहा होगा। अब अपन आगे बढ़ते हैं, जैसे कि एन, एन से बना हुआ हैन के बारे में बता रहे हैं। इसमें एन साउंड सुनाई देता है जब अपन हैन को पढ़ते हैं तो ये कौन सा फोनिक ड्रिल है? एन। इसमें आपको एन सुनाई देगा, जैसे कि एन, हैन, अ हैन। हैन के बाद में अपन देखेंगे इट, आपको इसमें इट सुनाई देगा, नेट, अ नेट। आगे देखो एन, एन, जैसे कि ये था an, hen, a hen, an pen, a pen. आगे देखेंगे अपन, जैसे कि ये था नेट, अ नेट, ये इसमें भी एन नेट के जैसा ही साउंड आएगा क्योंकि इसमें ई टी है। आगे देखो pet, net, pet, a pet. आगे देखो डैन, इनमें आपको एन साउंड सुनाई देगा। अभी अपन ने एन साउंड का पढ़ा, पेन, हैन और एन। एन से फिर से क्या बना? डैन, अ डैन। आगे देखो इसमें आपको ई डी का साउंड सुनाई देगा, जैसे कि बैड, एड सुनाई दिया ना आपको इसमें, एड, अ बैड। आगे देखो ई जी, इसमें आपको एक्स टाइप का सुनाई देगा, पैग, अ पैग।
फिर से आपको एग जैसा साउंड सुनाई देगा, leg, a leg, pack, leg. इनमें आपको ई जी का साउंड सुनाई दिया। अब अपन आगे बढ़ते हैं। ये है फोनिक ड्रिल। अब इनमें भी आपको साउंड के बारे में पता चलेगा, जैसे कि more words with E sound. ऐसे बहुत से वर्ड्स बनते हैं जो कि ई साउंड से बनते हैं, जैसे कि ई एन मिलाकर के बहुत सारी स्पेलिंग बनती है, जैसे पैन, हैंड, डैन। वैसे ही ई टी को मिलाकर बहुत सी स्पेलिंग्स बनती हैं जिनमें अलग से साउंड आते हैं, डिफरेंट डिफरेंट साउंड। किसी में एन का साउंड आता है, ई साउंड जो ई है उसको मिलाकर किसी में एन का साउंड आता है। अगर ई के साथ टी मिला दे तो सेट, जैसे एट का साउंड सुनाई देगा आपको, इसमें आपको एड का साउंड सुनाई देगा, तो इसमें आपको एग का साउंड सुनाई देगा, जैसे कि अपन पढ़ते हैं एन साउंड, ठीक है। Pen, hen, dan, tan, yen, man. वापस से एक बार रिवाइज करते हैं एन साउंड को अपन। Pen, hen, dan, tan, yen. Next अपन देखते हैं, इसमें आपको एट का साउंड सुनाई देगा। आप मेरे साथ रेडी हो? इसे फिर से रिवाइज करते हैं अपन, एक बार फिर से पढ़ते हैं। पेन, एन का sound, pen, hen, dan, tan, yen. अब एट का साउंड पढ़ेंगे अपन, set, get, pet, net, jet. एक बार फिर से रिवाइज करते हैं। सेट, इनके पीछे आपको एट का साउंड सुनाई देगा, जैसे कि सेट, ई के साथ T, set, jet, get, pet, net, jet. फिर से set, get, pet, net, jet. इनमें आपको ई डी का साउंड सुनाई देगा, एट का, जैसे कि lad, fed, red, bed, wed. फिर से देखते हैं अपन एक बार इसे, lad, fed, red, bed, wed. इनमें आपको एग का साउंड सुनाई देगा because यहाँ पर ई और जी है। फिर से देखते हैं अपन, leg, bag, keg, peg, egg. फिर से देखते हैं एक बार, leg, bag, keg, peg, egg. Okay, ये क्या थे अपने फोनिक ड्रिल्स। अब अपन आगे देखते हैं, जैसे कि यहाँ पे कुछ और एग्जांपल्स दे रखे हैं। ये है वेट, वेट मीन्स गीला, ये है एग, एग मीन्स अंडा, और यहाँ पर है जेट, वेट, एग, जेट। अब अपन आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर दे रखा है let us read Ben and his hen. यहाँ पर ई साउंड के साथ जो छोटी सी लाइंस बनाई है, पोइम जैसी है ये, इसको पढ़कर आपको मजा आएगा और इसमें ई साउंड का यूज कर रखा है, ठीक है।
Ben love his pet. ये जो बॉय यहाँ पर खड़ा है इसका नाम है बैन, और ये जो इसके पास हैन खड़ी है ये इसकी क्या है? पेट है, इसकी पालतू जानवर। ठीक है, ये बैन है और ये उसकी हैन है। तो देखो Ben loves his pet, Ben अपने जो पेट है उससे बहुत प्यार करता है। आगे देखो Ben has a hen, Ben के पास कौन सा पेट है? बैन के पास है हैन। ओके, आगे देखो the hen is red, जो हैन है उसका कलर कैसा है? रेड। ओके, तो Ben loves his pet, Ben अपनी जो पेट है उससे बहुत प्यार करता है। Ben has a hen, Ben के पास कौन सा है pet? Hen. Okay, the hen is red, जो हैन है वो कैसी कलर की है? Red. It lays an egg in the net, और उसने एक अंडा दिया है वो भी नेट के अंदर। अब देखो Ben should, Ben sold it for a yen, Ben ने उस अंडे को, येन मीन्स एक मुद्रा होती है, पैसे, पैसों के लिए बैन ने उस अंडे को बेच दिया। अब अपन इसमें देखेंगे ई साउंड कहाँ कहाँ है। यहाँ पर देखो बैन, बैन जब लिखा गया है तो बैन के अंदर कौन सा ई आया है? बैन में ई साउंड, बैन के अंदर ई आया है, पेट में भी ई का यूज किया गया है, बैन फिर से हैन में भी ई है, हैन में भी ई, रेड में भी ई है, और एग में भी ई है, नेट में भी ई है, और बैन में फिर से ई, और ये इनमें फिर से ई। इससे क्या हो गई? एक प्यारी सी फोनिक ड्रिल वाली छोटी सी पोम बन गई। अब आगे देखो आप, बैन हैज टेन पेन्स, ये जो बैन है ये बॉय, उसके पास कितने पेन है? टेन, टेन पेन है। ठीक है, द पेन्स आर रेड, जो पेन है उनकी कलर कैसा है? रेड कलर है। सारे पेन्स का कलर कौन सा है? रेड। आगे देखो Ben has a set of red pen, और बैन है उसके पास रेड पेन का सेट है। सेट मीन्स बंडल। टू, उसके हाथों में भी आपको दिखाई दे रहे होंगे, दोनों हाथों में टू टू सेट्स हैं। तो ये बैन है, वे कौन से पेन है? Red pens. Ben have a red pens, Ben has a ten pens, the pen are red, Ben has a set of red pens. Okay, इनमें भी आपको ई साउंड दिखाई दे रहा होगा, सुनाई दे रहा होगा ई। और इनमें कहाँ कहाँ ई का यूज हुआ है? बैन में ई है, टेन में ई है, पेंस में ई है, सेकेंड लाइन में फिर से पेंस में ई है, और रेड में भी ई है, बैन में भी ई, सेट में भी ई, रेड में भी ई और पेंस में भी ई। इनसे क्या हो गया? एक छोटी सी पोएम बन गई। इनमें कौन से साउंड का यूज है? ई। कौन सा है इनमें? ई साउंड। और ये कौन सा है? ए के बाद में कौन सा वोवल आता है? ई। ओके, Practice time. Okay, जैसे कि यहाँ पर ये दे रखे हैं match the pictures to the correct word. ये जो यहाँ पर एग्जाम्पल दे रखा है उस एग्जाम्पल को सही, जो एकदम उसका मतलब सही स्पेलिंग है उससे आपको क्या करनी है, मैच करना है। जैसे कि यहाँ पर, यहाँ पे एरोप्लेन दे रखा है और वो जेट कर रहा है, तो यहाँ पर जेट से उसे एरो कर दिया है। अब वापस अपन को इसको भी करेक्ट करना है। जैसे कि इनमें से ये क्या है, आप इसको यूज करते हो सोते तब, क्या है ये, बेड। तो अपन क्या करेंगे, बेड, तो बेड के सामने इसकी एरो बनाएंगे। अब नेक्स्ट देखो ये क्या है, आप इसे पहचान सकते हो, इसको आप यूज करते हो, ये है पेन। तो अपन क्या पेन को, पेन से किसकी तरफ एरो करेंगे, पेन की स्पेलिंग कहाँ है, यहाँ है पेन। ओके नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट एग्जांपल किसका है, ये क्या है, ये बैग तो है नहीं, ये मैन भी नहीं है, ये है लेग। तो इसको लेग के सामने इसकी एरो करेंगे। ओके नेक्स्ट देखते हैं, ये क्या है, ये एक एग है, नहीं, ये पैग, यस ये है पैग, तो इसको पैग के सामने इसका एरो कर देंगे, या फिर आप इस तरीके से गोला भी कर सकते हो। एरो करो तो भी ठीक है, गोला करो तो भी ठीक है। अब ये वेट तो है नहीं और ये पेट भी नहीं है, ये तो क्या है, नेट। तो नेट के सामने इसकी एरो बना दो। ओके, तो हमने क्या किया, match the pictures to the correct word, हमने मैच किया है। जैसे कि मैंने इस पेन को करेक्ट वर्ड उसके पेन से मैच किया है और हमने लेग को भी उसके करेक्ट वर्ड लेग से मैच कर दिया है, और यहाँ पर एक पैग है उसको भी हमने करेक्ट वर्ड पैग से मैच कर दिया है। यहाँ पर एक नेट है उसको भी हमने करेक्ट वर्ड नेट पर वेट एरो कर दी है, हमने करेक्ट कर दिया है। आगे देखते हैं अपन, हाँ ये जो मिसिंग वॉवल्स है उन्हें अपन को फिल करना है, फिल the missing vowel. जैसे कि ये हैंड है तो हमने यहाँ पर हैंड लिख दी। जैसे कि हम अपन वॉवल ई पढ़ रहे हैं तो इन सब के अंदर कौन सा वॉवल आएगा, ई। और जहां तक आपको जो ड्राइंग दे रखी है उसे भी आपको देकर पहचानना है। यहाँ पर क्या है, डैन, तो यहाँ पर अपन ई फिल करेंगे। ये क्या है, ये बेड है, तो यहाँ पर भी अपन ई फिल करेंगे। ये क्या है, ये एक एग है, तो एग की स्पेलिंग किससे बनती है, ई से, एग। और ये क्या है, वेट, गीला, तो यहाँ पर भी ई आएगा। और ये जो कलर है वो कौन से कलर का है, रेड कलर का है, तो आर ई डी रेड। इन सब में कौन सा वॉवल था, ई वॉवल।
हाँ, जैसा कि हमने ये वॉवल ई को पढ़ लिया है, अपन ने रिवाइज कर दिया है, लेकिन जो आपको ये फोनिक ड्रिल है उन्हें आपको क्या करना है, नोटबुक के अंदर लिखना है और उसे बार-बार रिवाइज करना है ताकि आप इन फोनिक ड्रिल्स को अच्छे से समझ पाए। और वॉवल ई के साथ आप ई एन, एट, एड और एग बना, एग को जोड़कर बहुत सारे जो वर्ड्स हैं उन्हें बना पाए। जो आप ये ई के जो मोर साउंड्स हैं यहाँ पर और बता रखे हैं ई के बहुत सारे एग्जाम्पल, इनको आप अपनी नोटबुक में करना और इन्हें बार-बार रीड करना ताकि आप इन्हें जल्दी समझ पाए। तब तक के लिए thank you.